नमस्कार सातियों, यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है तो सातियों, आज हम आपको एक बहुती बहुती बहतरीन जानकारी आपके साथ सेर करने जा रहे हैं हम आपको बताएंगे कि आपने यदि अपने गाड़ी के उपर लोन ले रखा है तो आप जब अपने गाड़ी के लोन लेने के बाद, लोन सेटलमेंट यदि आप करवा लेते हो तो आपको आगे आने वाले बविश्य में इसका कितना नुक्सान देना पड़ेगा हम इस वीडियो के मादें से आपको विश्टार से बताने जा रहे हैं तो साथियों जो भी साथी लोन के उपर गाड़ी ले लेते हैं और वह अपनी गाड़ी की किस्ते टाइम पर पे नहीं कर पाते तो पे नहीं करने पर हमारा चेक बाउंस हो जाता है और company के द्वारा हमसे check bounce के भी extra रुपई लिये जाते हैं इस परकार financial के द्वारा हमसे extra charge लिये जाते हैं और वह जो extra charge जो बनाता है वह इतने ज़्यादा amount का बना देता है कि वह हम भरने में ऐस मर्द होते हैं या फिर हम सोचते हैं कि हमने जो पैसा financial को देना है हम उसमें कुछ छोट करवा लेते हैं ताकि हमें कुछ पैसेगी बचत हो जाए हम छोट करवाने के चकर में अपने loan को loan settlement करवा लेते हैं तो loan settlement करवाने के बाद आपको क्या नुक्सान होने वाला है हम इस वीडियो के मादम से बताएंगे क्योंकि सातियो लोन सेटलमेंट करवाना आपके लिए अच्छा नहीं होता ये आपके लिए एक बहुती खतरनाक साबित होने वाला है आगे आने वाले समय में तो सातियो यदि आप हमारे इस चैनल को पहली बार विजट कर रहे हैं तो आप इस चैनल को सबसक्राइब कर ले और बेल आइकण को जरूर प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आपको बड़ी असाने से मिल सके और सातियों यदि आप loan से related किसी भी परकार का कोई भी सवाल या जवाब हमसे जानना चाते हैं तो आप हमें टेलिगराम गुरूप पे को जोईन कर सकते हैं या फिर वीडियो के description में चैनल के description में आपको हमारा whatsapp नमर मिल जाएगा आप उस whatsapp नमर के मादम से भी हमसे direct call कर सकते हैं या फिर आप हमें message कर सकते हैं हम आपकी समस्या का समाधन करने के लिए तुर्ण थाजिर होंगे तो सातियों अब हम बात करते हैं कि loan settlement करवाना ठीक है या नहीं और आपको एक लाक रुपे मानलो यदि आपने भरने हैं तो व तो सातियों आपने वहां से 5-10,000 रुपे बड़ी असाने से बचा लिए लेकिन आपने ये जो 5-10,000 रुपे बचाए हैं ये आगे आने वाले समय में आपको बहुत जादा बड़ा नुक्सान करने वाले हैं तो वह नुक्सान आप जान लीजिएगा इस से सबसे बड़ा नुक्सान तो यही होने वाला है कि आप जब भी नेक्स्ट टाइम अपने वहिकल के उपर लोन लेते हो या फिर आप अपने वहिकल के उपर रीफाइनस करवाते हो तो जब भी आप अपने वहिकल पर लोन लेते हो तो लोन लेते समय आपने पिछले वहिकल पर जो लोन settlement है आपके pen card के ओपर चड़ा हुआ होता है तो इस परकार वह जो loan settlement है वह ये श्यो करता है कि इस आदमी के द्वारा अपने गाड़ी की किस्ते समय पर पूरी pay नेक करके वह अपनी किस्ते bounce करता रहता है और इसका जो civil record है और इसका bank के साथ जो वैवार है वो इतना अच्छा नहीं है जितना की एक अच्छे civil score के तहत होना चाहिए तो इस परकार वह लोन settlement आपका एक गंदे वैवार को दर्साता है और आपका गंदा वैवार आपको आगे आने वाले समय में भविश्य में किसी भी परकार का छोटे से चोटा या बड़े से बड़ा लोन लेते समय आपके पाओं में एक बहुत बड़ा रोड़ा बन जाता है और आपको लोन लेने में काफी बंक incentive करना पड़ता है अब कुछ साति यह कहेंगे कि सर हम ने भी lowon settlement करवा था लेकिन हमें तो लोन लेने में कोई problem नहीं आई तो सातियों कापी लोग्रोगों को लोन लेने में problem नहीं आती लेकिन आप एक बात बड़े अच्छे से जान लीजीए गाrr Il लेकिन आपकी जो लोन लेते समय आपकी जो rate of interest है वह rate of interest आपके civil के record के according minimum से minimum ने लगा के उसमें कुछ increase कर दिया जाता है जैसे कि आपके civil के according यदि आपको 7% के उपर अगर आपके गाड़ी के उपर finance होना है तो वह लोन settlement होने के कारण आपकी जो rate of interest है वो 7% ने लगके 9 य आपको लोन तो मिल गया लेकिन आपकी जो rate of interest है वो तो साथ की वज़ाई 10% हो गई आप 3% आपको अपने उस जो आपने जितने भी रुपे का लोन लिया है आप उसके ओपर 3% का extra भ्याज भी तो आपको देना पड़ा तो इस परकार लोन settlement करने पर आपको लोन लेने में बहुत बड़ी समस्या आती है और आप 5,000 रुपे नय बचा के आप कोशिश करें कि पूरा का पूरा पैसा आप बैंक को पे करें और आप loan settlement नहीं करवाई loan को close करवाते समय यदि loan settlement करवाने के बारे में आपने सोच है तो आप loan settlement नहीं करवाए नहीं तो आगे आने वाले समय में आपको जो loan है वो नहीं मिलेगा और यदि मिल जाता है तो आपको उसका जो rate of interest है वो आपको ज़्यादा देनी पड़ती है तो इस परकार आप सभी जान गई होंगे कि loan settlement आपके लिए कितना खतरनाक साबित होने वाला है अंजी साथियो इस चैनल पर हमने और भी बहुत सी वीडियो बनाई है जैसे कि ट्रेक्टर लोन कैसे ले जैसी भी को लोन पे कैसे ले महिंदरा 265 DIXP पलस जो मोडल है वो अभी जो नया लोन्च हुआ है उसको भी आप 25,000 रुपे की down payment भरके आप ले सकते हैं या फिर और भी अन्य बहुत सी परकार की वहल और वहयकल लोन से जोड़ी बहुत सी परकार की वीडियो आपको इस चैनल के ओपर मिल जाएगी तो आप उन्हें भी वात्स कर सकते हैं और आपके किसी भी साथी का लोन और लोन से सम्मंदित या वहिकल और वहिकल से सम्मंदित कोई भी किसी भी परकार का यदि कोई सवाल है तो आप हमसे डारेक्ट भी जोड़ सकते हैं